जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष classes में। प्यारे बच्चों, आज हम लोग कक्षा पाँच jcert hamara paryavaran पाठ्य पुस्तक में पाठ पाँच ज्ञानेंद्रियों का कमाल इस पाठ के सभी प्रश्न उत्तर को करने वाले हैं। तो चलिए बच्चा, हम समझते हुए इन प्रश्नों के उत्तर को हल करते हैं। तो प्रथम प्रश्न दे रखा है बच्चों, सोचो और बताओ, क्या तुमने किसी मीठी चीज़ के पास चींटियों का झुंड देखा है? तो आप यह हमेशा देखते हो कि जब भी आपके घर में कोई मीठा चीज़ गिर जाता है तो पहले तो उसके पास एक दो चींटियाँ आती हैं और कुछ ही देर के बाद उसके पास पास में बहुत सारी चींटियाँ मंडराने लगती है, उसके सामने घूमने लगती है। तो यहाँ पे लिखेंगे, हाँ मैंने मीठी चीज़ के पास चींटियों का झुंड देखा है। अगला प्रश्न है, क्या तुमने किसी जानवर को तुम्हारे घर से खाने की चीज़ ले जाते देखा है? तो आप यह अक्सर देखते होंगे कि आपके घर में यदि दरवाज़ा खुला है तो कभी बिल्ली आ जाएगी या फिर कभी चूहा, तो फिर कभी कुत्ता, ये सभी जानवर घर में घुस के सामान ले जाते हैं क्योंकि वे उन्हें खाते हैं। तो लिखेंगे, हाँ मैंने हमारे घर से किसी चीज़ को, किसी जानवर को खाने की चीज़ उठाकर ले जाते देखा है। ठीक है, ये हम लोग लिखेंगे। अगला प्रश्न है, क्या तुमने कभी जंगल में सियार की आवाज़ सुनी है? तो लिखेंगे, हाँ मैंने रात में जंगल में सियार की आवाज़ सुनी है। अब यह देखोगे कि जब रात में चारों ओर सन्नाटा हो जाता है तब एकाएक जंगल के या फिर दूर से सियार की आवाज़ आती है। अगला प्रश्न यहाँ पे दे रखा है, सुनकर तुम क्या पता लगाते हो? तो यहाँ पे लिखेंगे, मैं तरह तरह की आवाज़ें सुनकर पता लगाता हूँ। ठीक है, ये हम लोग इसका उत्तर लिखेंगे। अगला प्रश्न है, चख कर तुम किन किन चीज़ों का पता लगाते हो? तो यहाँ लिखेंगे, मैं खट्टा, मीठा, तीखा, नमकीन चीज़ों का चख कर पता लगाता हूँ। कोई चीज़ खट्टी है या मीठी है या नमकीन है या तीखी है, इसका पता हम कैसे लगाते हैं? उसे टेस्ट करते हैं, चखते हैं तभी तो, तो हम चख कर उसे पता लगाते हैं। अगला प्रश्न है, क्या जानवर भी मनुष्य के समान सुनकर, देखकर और सूंघ कर चीज़ों का पता लगाते हैं? तो यह बात बिल्कुल सही है बच्चा कि आप जब भी किसी जानवर को कोई वस्तु खाने के लिए दोगे तो पहले तो वह सूंघेगा, ठीक है, पहले तो देख लेगा, फिर वह सूंघेगा कि क्या वस्तु खाने के लिए लायक है। यदि वह सूंघ कर पता लगाए कि हाँ यह खाने लायक है, तभी वह उसे खाता है। तो वह भी देखता है, सुनता है और सूंघता है? तो लिखेंगे हाँ, जानवर भी मनुष्य के समान सुनकर, देखकर, सूंघकर चीज़ों का पता लगाते हैं। आप लोग लिख लीजिए इसे। अगले प्रश्न को करते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ दिया गया है, अंधेरे में भी मच्छर तुम्हें कैसे पहचान लेते हैं? ठीक है, आप अंधेरे में भी बैठोगे, कोई अंधेरे कमरे में भी, तब भी आपके पास मच्छर आके भिन्न भिन्न करके आपको काटेंगे और आपको पहचान लेंगे। तो कैसे पहचान लेते हैं? तो बच्चों, हमारे शरीर से एक गंध निकलती है, उस गंध को सूंघ कर मच्छर हमारे पास आते हैं। तो इसमें लिखेंगे वे हमारे शरीर की गंध से हमें पहचान लेते हैं। अगला प्रश्न है, क्या चमगादड़ और सांप देख पाते हैं? वे रात में अपना भोजन कैसे ढूंढते हैं? इसका उत्तर लिखिए, हाँ, चमगादड़ और सांप देख पाते हैं। लिखेंगे इसके बाद, वे रात में अपने मुंह से एक विशेष तरंगे निकालते हैं। ठीक है, एक विशेष आवाज़ निकालता है जो किसी वस्तु से टकरा कर उन्हें रास्ता बताती है और इस प्रकार वे रात में अपना भोजन ढूंढ पाते हैं। जैसे मैं यहाँ पे बात करूँ, यह चमगादड़ उड़ रहा है, वह अपने मुंह से एक ऐसे आवाज़ निकालता है जो कि सामने वस्तु से टकरा कर, यहाँ से एक आवाज़ निकाला, सामने में कोई वस्तु है तो उससे टकरा कर वापस इसके पास आता है। तो इससे ऐसे पता चलता है कि सामने में कोई वस्तु है, वह उस वस्तु का आकार कितना है, ये सभी उसे पता चल जाता है। तो इस प्रकार वो अपना खाना ढूंढ लेता है। अगला प्रश्न को करते हैं। अगला प्रश्न है, कल रानी स्कूल से आ रही थी, तब रास्ते पर बिखरे हुए कूड़े के बगल से गुजरी तो उसने झट से अपने नाक मुंह को रुमाल से ढक दिया। रानी ने ऐसा क्यों किया होगा? तो बच्चों यहाँ लिखेंगे कि उस कूड़े से दुर्गंध आ रही होगी। ठीक है, उस कूड़े से दुर्गंध आ रही होगी और उसकी दुर्गंध से रानी ने अपने नाक मुंह पे रुमाल रख दिया। ठीक है, आप भी यह देखोगे, जब भी आप सड़क में जाओगे तो आप कूड़े के बगल से गुजरोगे तो ऐसा दुर्गंध आता है कि आप अपने नाक को ढकना पड़ता है, तो इसीलिए रानी ने भी ढका होगा। अगला प्रश्न है, क्या तुमने कभी किसी कुत्ते को इधर उधर कुछ सूंघते देखा है? सोचो वह कुत्ता क्या सूंघता होगा। तो इसके कई कारण हो सकते हैं, या तो वह अपना खाना ढूंढ रहा होगा या फिर किसी और वस्तु को वह ढूंढता होगा। तो यहाँ लिखेंगे, हाँ मैंने ऐसा देखा है, वह अपने खाने की वस्तु को ढूंढ रहा था, या हो सकता है कि वह अपने साथी को ढूंढ रहा हो। ठीक है, तो कुत्ते सूंघते जो हैं तो वो अपने साथी को ढूंढते हैं या फिर खाने की वस्तु को ढूंढते हैं, ये सारे वे करते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए अब अगला प्रश्न को करते हैं।
अगला प्रश्न है बच्चों, हम कुत्तों के सूंघने की शक्ति का इस्तेमाल कहाँ कहाँ करते हैं? तो यहाँ पे लिखेंगे, किसी वस्तु को ढूँढने में कुत्ते की सूंघने की शक्ति का इस्तेमाल किया जाता है। आप यह देखोगे कि पुलिस जो होते हैं उनके पास भी स्निफर डॉग होते हैं। वे क्या करते हैं? चीज़ों को सूंघते हैं। वे अपराधियों को सूंघ कर पता लगाते हैं कोई वस्तु ज़मीन में गड़ी हुई है, कहाँ है, ये सभी कुत्ते सूंघ कर पता लगाते हैं, क्योंकि उसकी सूंघने की शक्ति आम मनुष्यों की सूंघने की शक्ति से कई गुना ज़्यादा होती है। अगला प्रश्न है, हम कुत्तों को घर की रखवाली के लिए क्यों रखते हैं? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हम और भी जानवर को रख सकते हैं, लेकिन हम कुत्ते को ही क्यों रखते हैं? तो यहाँ लिखेंगे बच्चों, क्योंकि वह हमारी रक्षा करता है और कुत्ता मालिक के प्रति वफादार होता है। ठीक है, वह हमेशा अपने मालिक की रक्षा करता है और वह हमेशा वफादार होता है। अगला प्रश्न है, तुम बिना देखे केवल सूंघ कर किन किन चीज़ों को उनकी गंध से पहचान सकते हो, उनका नाम लिखो। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिन्हें हम केवल सूंघ कर पहचान सकते हैं। मान लीजिए आपके घर में मछली बन रही है और आप दूसरे कमरे में हो, तो आप उसकी गंध से ही पहचान दोगे कि क्या बन रहा है, मछली पक रही है। ठीक है, तो मछली, गुलाब, मिठाई और समोसा। यदि आपके आँख पर पट्टी भी बाँध दिया जाए और आपके सामने प्लेट में समोसा ला के रख दिया जाए तो सूंघ कर बता लोगे कि आज समोसा आया है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ लिख देंगे। अगला प्रश्न यहाँ दिया हुआ है, पाँच चीज़ों के नाम लिखो जिनकी गंध तुम्हें अच्छी लगती है। अब यह आपकी पसंद हो सकती है बच्चा, आपको जो चीज़ की गंध अच्छी लगती है आपको उसे लिखना है। मैं इसमें कोई फोर्स नहीं करूँगा कि जो मैं उत्तर लिखवा रहा हूँ आपको वही लिखना है। आपको जिस चीज़ों की गंध अच्छी लगती है आप लोग यहाँ लिखिएगा। फॉर एग्जांपल मैं लिखवा रहा हूँ गुलाब। गुलाब फूल की गंध आपको अच्छी लग सकती है, अगर लगेगी तो ही लिखिएगा, और यदि नहीं लगती होगी तो आप लोग दूसरी वस्तु को भी लिख सकते हो। गुलाब के बाद चमेली फूल, समोसा, मिठाई और चॉकलेट, इनकी गंध अच्छी लगती है। उन चीज़ों के नाम लिखो जिनकी गंध तुम्हें अच्छी नहीं लगती। तो इसमें भी आपकी पसंद होगी कि आपको जिन चीज़ों की गंध अच्छी नहीं लगती हो उसे आप लोग लिखिएगा। तो जैसे एग्जाम्पल मछली, मछली की गंध कई बच्चों को पसंद नहीं होती है। कौन सी मछली? कच्ची। जब मछली पकी हुई ना हो, मछली को आप सीधा बाज़ार से लेकर आए और रखा हुआ है तो उस समय मछली की गंध अच्छी नहीं लगती है। या फिर कूड़ा, ये तो किसी को भी पसंद नहीं आती है। और सड़ी हुई सब्जियाँ, ये जो वस्तुएँ हैं इनकी गंध किसी को भी अच्छी नहीं लगती।
अगला प्रश्न है, किसी ऐसे पक्षी का नाम लिखो जिनकी आंखें सामने की तरफ होती है। तो आप लोग को लिखना है उल्लू। जो उल्लू की आंखें होती है वो सामने की तरफ होती है। जैसे मनुष्यों की आंखें की बात करूं तो हमारे आंखें कैसी है, दोनों आंखें सामने की तरफ है। और यहाँ पे है कुछ ऐसे पक्षियों के नाम लिखो जिनके आंखें सिर के दोनों तरफ होती है। तो आप देखोगे कि जो तोता है, फिर या फिर तोता की बात करें, मैना की, कौवा की, तो इसकी आंखें सिर के दोनों तरफ होती है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, कबूतर। कबूतर की आंखें सिर के दोनों तरफ होती है, कौवा की आंखें सिर के दोनों तरफ होती है और फिर तोता की आंखें सिर के दोनों तरफ होती है। अगला प्रश्न है, क्या तुम अपने साथी के किसी कार्य को बिना गर्दन और आंखें घुमाए देख पा, देख पाते हो? तो आप ये देखोगे कि बिना, जैसे आपके पीछे कोई साथी है तो आपका साथी कुछ कर रहा है तो आप बिना आंखें और गर्दन घुमाए देख पाओगे? नहीं देख पाओगे, तो सीधा लिख देंगे नहीं। अब दोनों आंख खोलकर बिना गर्दन घुमाए अपने साथी के कार्य को देखो। आंख तो अभी भी खुली हुई थी तो अभी भी तो नहीं देख पाएंगे, लिखेंगे नहीं, हम बिना गर्दन घुमाए अपने साथी के कार्य को नहीं देख सकते। दोनों तरीकों से देखने पर तुमने क्या अंतर पाया? हम बिना गर्दन घुमाए अपने साथी के कार्य को नहीं देख सकते हैं, चाहे हम आंखें खोलें या आंखें बंद करें, हमें उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। अगला प्रश्न है, एक और मज़ेदार बात, क्या तुमने इंद्रधनुष देखा है? बताइए, आपने इंद्रधनुष देखा है? यदि देखा होगा तो लिखिएगा हाँ मैंने इंद्रधनुष देखा है, और यदि नहीं देखिएगा देखा होगा तो लिखिएगा नहीं मैंने इंद्रधनुष नहीं देखा है। उसमें कितने रंग होते हैं? तो ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। क्या तुम कुछ रंगों के नाम बता सकते हो? तो लिखिएगा यहाँ पे लाल, पीला, नीला, नारंगी, सफ़ेद, काला, कुछ रंगों के यहाँ पे नाम हैं। <clears throat> अगला प्रश्न है, बाघ आज खतरे में, इस टॉपिक से यहाँ पे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। जैसे क्या तुमने बाघ देखा है, कहाँ देखा है? तो आप लोग बताइए। देखिए बच्चों, पर्यावरण अध्ययन एक ऐसा विषय है जो हर एक बच्चों से प्रश्न पूछना चाहता है, हर एक बच्चों से, और उसके उत्तर अलग-अलग हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये क्वेश्चन सभी के लिए अलग है। क्या तुमने बाघ देखा है? अब कोई बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने बाघ देखा होगा, कई बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने बाघ नहीं देखा होगा, कई बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने बाघ देखा तो होगा, चिड़ियाघर में देखा होगा, कई बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने बाघ देखा होगा लेकिन फ़ोटो में देखा होगा। तो ये आप लोगों का पर्सनल क्वेश्चन हो गया कि आपने बाघ देखा या नहीं देखा है। तो यहाँ पे लिखेंगे कि हाँ मैंने चिड़ियाघर में बाघ देखा है। ये उन बच्चों के लिए है जिन्होंने बाघ चिड़ियाघर में देखा है, वे आंसर यह लिखेगा।
क्या तुम्हें बाघ को देखकर डर लगता है? बिल्कुल डर लगेगा, हिंसक जानवर है तो बाघ को देखकर डर लगेगा। लिखेंगे हाँ, मुझे बाघ को देखकर बहुत डर लगता है। अगला प्रश्न है बच्चों, सोचो क्या हम भी जानवरों के लिए खतरा बन रहे हैं? कैसे? तो बच्चों, हम लोग भी जानवर के लिए खतरा बन रहे हैं, यह बात बिल्कुल सही है। आप आए दिन यह खबर सुनते होंगे कि हाथी जंगल छोड़कर गांव में घुस गया, खूब अफरा तफरी मचा दी। आपने यह भी सुना होगा कि कई बार शेर गांव में घुसा हुआ मिला। लेकिन ऐसा क्यों होता है? अब मनुष्यों ने अपने विकास के साथ साथ जंगलों का भी सफाया कर दिया है। जंगलों का सफाया कर दिया तो जंगल में बहुत सारे जानवर जीव जंतु रहते थे। अब उनके प्राकृतिक आवास को नष्ट कर दोगे तो वे तो घर में घुसेंगे ही, तो हम उनके प्राकृतिक आवास को ही नष्ट कर दे रहे हैं, तो हम उनके लिए खतरा बनते जा रहे हैं। लिखेंगे हाँ, हम उनके प्राकृतिक आवास को नष्ट करके उनके लिए खतरा बन रहे हैं। ठीक है, ये आप लोग इसका उत्तर लिखिएगा। अगला प्रश्न है, सोचो जंगल के जानवरों को किन चीज़ों से खतरा होगा? इसमें लिखेंगे जंगल के जानवरों को प्राकृतिक गतिविधियों और मानवीय गतिविधियों से बहुत खतरा होगा। प्राकृतिक गतिविधियों में बात करूं कि मान लीजिए जंगल में एकाएक आग लग जाए, गर्मी इतनी ज़्यादा हो कि जंगल में आग लग जाए, तो जंगल में जब आग लगती है प्राकृतिक कारण से, उसमें भी मनुष्य उसमें भी जानवरों को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, बहुत ही हानि होती है। मानवीय गतिविधियों की बात करें तो मान जो मानव इतने निरंतर वृक्षों को काटा जा रहा है, लगातार जंगलों को साफ करता जा रहा है, तो इससे जानवरों के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरा है। तो ये थे प्रश्न उत्तर बच्चों पार्ट पाँच ज्ञानेंद्रियों का कमाल। आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। भारतवर्ष classes पर पहली बार आए हो तो subscribe जरूर करना। Thank you.